नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे william wordsworth के द्वारा लिखी एक poem Strange fits of passion have I known. दोस्तों, यह पोयम बिलोंग करती है william wordsworth की एक कलेक्शन ऑफ poems से जिसका नाम है लूसी पोयम्स। यह एक बैलेड पोयम है और इस पोयम में कुल सेवन स्टैंजाज हैं। क्योंकि यह पोयम एक बैलेड फॉर्मेट में लिखी गई है तो बैलेड में प्रत्येक स्टैंजा में चार चार लाइनें होती हैं, तो इसमें भी हर स्टैंजा में चार चार लाइनें हैं। इस पोयम की राइमिंग स्कीम है ए बी ए बी। यह पोयम आयम्बिक टेट्रामीटर और आयम्बिक ट्राईमीटर में लिखी गई है। अगर इसके पब्लिकेशन की बात करें तो इसका जो सबसे पहला पब्लिकेशन हुआ था वो सन 1800 में लिरिकल बैलेड के सेकेंड एडिशन में हुआ था। पोयम में wordsworth एक रात का वर्णन कर रहे हैं जब वे अपनी प्रेमिका लूसी की कुटिया की तरफ जा रहे थे। वहाँ उनके मन में क्या फीलिंग्स चल रही थी और उन्होंने रास्ते में क्या देखा के बारे में वो इस पोयम में बताते हैं। सो है दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं literature एक्सप्लेन। तो चलिए शुरू करते हैं। Strange fits of passion have I known. Poem की शुरुआती लाइंस में ही पोएट बताते हैं कि वे एक स्ट्रेंज पैशन फील कर रहे हैं, यानी कि उन्होंने एक विचित्र प्रकार का जुनून फील किया है, इमोशन फील किया है। And I will dare to tell but in the lover's ear alone, और मैं इसे केवल और केवल अपनी प्रेमिका के साथ अकेले में साझा करना चाहूँगा। इन हर ईयर्स, यानी मैं उसको बहुत ही शांत तरीके से यह बात बताऊँगा। What once to me befell, befell का अर्थ होता है घटित होना या बीतना, कि मेरे साथ क्या बीती है या मेरे ऊपर क्या बीत रही है, यह बात मैं केवल अपनी प्रेमिका को ही बताऊंगा। दूसरे स्टैंजा में पोएट कहते हैं when she I loved looked every day fresh as a rose in June. जब भी मैं मेरी प्रेमिका को बहुत ही प्रेम से देखता था तो वह जून के महीने में हमेशा एक ताजे गुलाब की तरह दिखती थी। I to her cottage bent my way, bent my way का अर्थ है मैंने अपना रास्ता बदल लिया, टू हर कॉटेज, उसके कॉटेज की तरफ, बीनीथ एन इवनिंग मून। और वो रात कैसी थी? एक चांदनी रात थी जब मैं उसकी कुटिया की तरफ अपना रास्ता बदल लिया। Upon the moon I fix my eyes all over the wide lea. यहाँ पे ली का अर्थ है मिडो, अर्थात घास के मैदान। तो पोएट कहते हैं कि upon the moon I fix my eyes, यानी मैंने उस चांद को देखा, ऑल ओवर the wide ली, और उसके बाद मैंने ये घास के हरे भरे मैदानों पे भी नज़र डाली। With quickening pace my horse drew nigh. Nigh का अर्थ होता है पास जाना। तो कह रहे हैं कि विथ क्विकनिंग पेस यानी तेजी से, my horse मेरा घोड़ा, drew nigh those paths so dear to me, मेरा घोड़ा बहुत ही तेज़ी से मेरी प्रेमिका की कुटिया के पास जा रहा है और ये जो रास्ते जो मेरी प्रेमिका के घर की तरफ ले जा रहे हैं, इन रास्तों से भी मुझे बहुत प्यार है। Those paths so dear to me. अब अगली लाइन में पोएट बोल रहे हैं कि and now we reach the orchard plot as we climb the hill. Orchard plot का मतलब होता है दोस्तों बगीचा। तो पोएट कह रहे हैं कि जैसे ही we climb the हिल, जैसे ही हम उस पहाड़ी के ऊपर पहुंचे, now we reach the orchard plot, हम बगीचे के पास पहुंच गए। The sinking moon to Lucy's cot came near and near still.
देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात की जा रही है सिंकिंग मून यानी डूबते हुए चांद की। तो यहाँ पे पोएट का अर्थ यह है कि जैसे ही वो पहाड़ी के ऊपर चढ़ रहे हैं उनको वो चांद नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है और वो चांद लूसी की कुटिया के पीछे डूब रहा है, came near and near still, और वो हमारे पास आता जा रहा है, लगातार हमारे करीब आता जा रहा है। आगे पोएट कहते हैं, in one of those sweet dream I slept, kind nature's gentlest boon. और यह जो मैं अपने लवर के पास जा रहा हूँ, यह मेरे सबसे सुंदर सपनों में से एक है, काइंड नेचर्स जेंटलेस्ट बून। और यह इतना सुखद है जैसे प्रकृति का सबसे सुंदर, सबसे प्यारा वरदान मुझे मिल गया हो। आगे पोएट कहते हैं कि ऑल द वाइल, और यह सब करते हुए, यह सब सोचते हुए, my eyes I kept on the descending moon, मैंने अपनी नज़र उस डूबते हुए चांद पर बनाए रखी। My horse moved on hoof and hoof, he raced and never stop. My horse, मेरा घोड़ा, मूव्ड ऑन, आगे बढ़ रहा था, हूफ एंड हूफ यानी कदम दर कदम, मेरा घोड़ा कदम दर कदम आगे बढ़ रहा था, लूसी की कुटिया की तरफ करीब आता जा रहा था। He raced and never stop, जब से वह उठा है, जब से वह चल रहा है, नेवर स्टॉप, रुका नहीं है। When down behind the cottage roof at once the bright moon dropped. यहाँ पे पोएट थोड़ा सा शॉक हो जाते हैं और कहते हैं when down behind the cottage roof, जब कुटिया के पीछे एट वंस अचानक से द ब्राइट मून ड्रॉप्ड, वह जो चांद चमक रहा था वो अचानक से डूब जाता है। What fond and wayward thought might slide into the lover's head. और तब पोएट कहते हैं कि जो प्रेमी होता है ना, उसके मन में किसी भी चीज़ को देखकर कुछ भी मनमौजी, कोई भी अजीबो गरीब ख्याल आ सकते हैं। तो स्पीकर कह रहे हैं कि चांद को जैसा डिसअपियर होते वो देखे हैं, क्योंकि वो भी एक लवर हैं, तो उनके मन में भी एक अजीब प्रकार के एक, एक स्ट्रेंज टाइप के थॉट उनके मन में आ गए हैं। और ये पॉसिबल भी हो कि जो पोएम की सबसे पहली लाइन थी वहाँ पे wordsworth इसी थॉट के बारे में बात कर रहे हों, ओ मर्सी, दया करो, to myself I cried if Lucy should be dead. यहाँ पे ये इसी पागलपन वाले थॉट की बात कर रहे हैं कि क्या हो कि जैसे चांद डूब गया हो, अगर ऐसा हुआ कि वैसे ही मेरी लूसी मर जाए तो, ऐसे ही अजीबो ख्याल इनके दिमाग में आए और इसकी वजह से पोएट रोने लगे। और इसी लाइन के साथ यह पोएम समाप्त हो जाती है।